अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम शुरू करने जा रहे हैं Contextual Attributes और इसके अंदर हम देखेंगे कि जब हम बच्चों के लिए कोई किताब लेते हैं तो उसकी Contextual Attributes क्या होने चाहिए जो बच्चों की एज के मुताबिक हों, उनके इंटरेस्ट को डेवलप करें और उनका किताबों के साथ रिलेशनशिप बिल्डअप करने में मदद करें। सो, उन Contextual Attributes को हम डायरेक्टली पढ़ने से पहले ये सबसे पहले देखेंगे कि Contextual Attributes थे क्या, जिसे हम ऑलरेडी एक्चुअली स्टडी कर चुके हैं। तो आपके सामने नज़र आ रहे हैं कि वो Contextual Attributes में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है कैरेक्टर, कि वो कैरेक्टर जो आप प्रेजेंट करने जा रहे हो कहानियों में या जो कैरेक्टर उस कहानी में मौजूद है वो क्या है, उसका नाम क्या है, उसके एक्शंस क्या हैं, उसका बिहेवियर क्या है। उसके बाद जो अगली चीज़ आ रही है वो आ रही है प्लॉट। सो, आप जो कैरेक्टर डेवलप करने जा रहे हो वो किस सीन में है, उसमें क्या ड्रामेटिक सीन होने जा रहा है, क्या एक्शंस होने जा रहे हैं, कहानी के अंदर क्या अप्स हैं, क्या डाउन्स हैं, और आपकी कहानी का थीम क्या है, क्या वो नेचर के ऊपर है, क्या वो ह्यूमन राइट्स के ऊपर है, क्या वो बच्चों की सेफ्टी के ऊपर है, आ, क्या वो बच्चों के इंटरेस्ट के ऊपर है, एकेडमिक्स पे है, या बच्चों से रिलेटेड किसी भी इंटरेस्टिंग एलिमेंट्स है जिसे बच्चे देखना चाहते हैं, फ्रेंडशिप के ऊपर है, बाउंड्रीज फिक्स करने के ऊपर है। सो ये तमाम चीज़ें हमारी कॉन्टेक्स्ट एट्रीब्यूट का हिस्सा है। और कैसे हम लैंग्वेज इस्तेमाल करने जा रहे हैं, कितने जुमले हैं, कितने मुश्किल हैं, कितने आसान हैं, क्या बच्चे उन जुमलों में इंटरेस्ट लेंगे, तो ये तमाम चीज़ें हमारे कॉन्टेक्स्ट का हिस्सा हैं। अब हमने सबसे पहले देखना है कि बर्थ से लेकर छः साल तक का बच्चा ओवरऑल उसकी डेवलपमेंट कैसी है, और जब हम एक कहानी उस बच्चे के लिए चूज़ करते हैं तो उस कहानी में क्या चीज़ें होनी चाहिए जो बच्चे की डेवलपमेंट में उसकी मदद करें। सबसे पहले कहानियों का मकसद ये है कि बच्चों के अंदर Sensitivity to life और सेंसिटिविटी टुवर्ड्स नेचर जो है उसको वो डेवलप कर सकें। बच्चों की ये इंतहाई क्रूशल एज होती है जिसके अंदर उनके अंदर सेंसिटिविटी डेवलप होती है ह्यूमन लाइफ के लिए, नेचर के लिए और अपने आसपास के लोगों के लिए। सो, इसको सेंसिटाइज करने के लिए लिटरेचर जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट टूल होता है। हमारे सामने जब लिटरेचर मौजूद होता है तो लिटरेचर हमें बताता है कि किस तरीके से बच्चे लाइफ की ब्यूटी को सेंस करते हैं, अपने आप को समझ सकते हैं, दूसरों को समझ सकते हैं, एनिमल्स, प्लांट्स और नेचर को कैसे उन्होंने सेव करना है, उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ये थिंकिंग प्रोसेस हम बच्चों में डेवलप करते हैं वाया लिटरेचर। और वाया लिटरेचर कैसे कि जब कहानियाँ ऐसे थीम्स पे, ऐसे प्लॉट्स पे बनी हो और कैरेक्टर्स को सेंसिटिव तरीके से इंट्रोड्यूस करवाया जाए ताकि बच्चे समझ सकें कि ये चीज़ें कितनी अहम हैं और उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है और उनका थिंकिंग प्रोसेस और उनकी अफेक्शन दोनों उन कैरेक्टर्स के लिए डेवलप हो जो कि life और नेचर से और ह्यूमन बीइंग से रिलेटेड हैं। अगली इंपॉर्टेंट चीज़ हमारे सामने ये आती है कि बर्थ से लेके छः साल तक का बच्चा जिस चीज़ को पसंद करता है, जहाँ अट्रैक्ट होता है, जिस कहानी को बार बार पढ़ना चाहता है, बार बार पेज उलट के देखना चाहता है उसके विजुअल को, वो वो कहानियाँ होती हैं जिनमें कोई ना कोई एडवेंचर शामिल हो और वो कहानियाँ उस बच्चे की इमेजिनेशन को ज़रूर ट्रिगर करें और बच्चा अपनी इमेजिनेशन में उस कहानी को सोचे और आहिस्ते आहिस्ते हीरो से अपने आप को रिप्लेस कर ले। सो, आपकी जो कहानी है वो बच्चे के कॉग्निटिव डेवलपमेंट के मुताबिक होनी चाहिए, वो चीज़ें जो बच्चे समझ सकते हैं और वो चीज़ें जहाँ बच्चे सोचना शुरू कर सकते हैं। आ, अगर हम फिक्शनल स्टोरीज इंट्रोड्यूस करवाते हैं तो बच्चे उसे बहुत पसंद करते हैं और वो एक्चुअली करेक्टर एडवेंचर पे नहीं जाता, बच्चा खुद इमेजिनेशन में उस एडवेंचर पे चला जाता है। उसके अलावा हमारे पास फिक्शनल वर्ल्ड के अंदर लिटरेचर के लिए बहुत ज़रूरी है कि जितने भी कॉन्सेप्ट हैं, चाहे वो थीम है, चाहे वो प्लॉट है, चाहे वो आपकी लैंग्वेज है, इन तमाम चीज़ों का आपस में रिलेशनशिप होना, एक पॉजिटिव और एस्थेटिक रिलेशनशिप होना बहुत ज़रूरी है। बेहतरीन टेक्स्ट में और बेहतरीन विजुअल में प्रेजेंट होना चाहिए ताकि बच्चों में आ, उन किताबों को बार बार पढ़ने का इंटरेस्ट डेवलप हो सके और वो जब भी उनके दोस्त आएँ वो भाग के जाएँ और वो किताबें उन्हें दिखाएं कि आज हम ये किताब पढ़ते हैं। तो thank you so much student.